आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग के Samsung Galaxy Tab S nine series के One U I six point zero Android fourteen के अपडेट के बारे में, जो कि फाइनली सैमसंग ने इस स्मार्टफोन को इंडिया के अंदर stable One U I six point zero Android fourteen का सॉफ्टवेयर जो रोल आउट करा दिया है। तो सब कुछ मैं आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सैमसंग ने अपने सैमसंग के बहुत सारे स्मार्टफोन के अंदर जो है अपडेट प्रोवाइड करा दिया है और बहुत सारे स्मार्टफोन को भी बाकी है Android 14 का सॉफ्टवेयर जो है मिलना भी बाकी है इंडिया के अंदर। तो आज फाइनली सैमसंग ने अपने सैमसंग के जो टैब के टैब जो एस नाइन है, S nine, S nine plus, S nine जो इस जो स्मार्टफोन है टैब, उनको यहाँ पे Android 14 का जो है अपडेट मिल चुका है टैब एस नाइन सीरीज़ के लिए। अगर हम इसकी अपडेट फाइल की अगर साइज़ की बात करते हैं तो इसकी अपडेट की फ़ाइल की साइज़ है टू पॉइंट सिक्स जी बी की, दो हज़ार छः सौ इकतीस एम बी की अपडेट की फ़ाइल है। इसके अंदर जो है आपको नवंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। सैमसंग ने इसके अंदर जो है नए नए फीचर को इंक्लूड किया गया है, नए नए जो है इसके अंदर जो है परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है, सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया गया है। तो जो भी यहाँ पे सैमसंग का टैब एस नाइन फ़ोन यूज करते हैं तो सॉफ्टवेयर में जाकर मैनुअली अपने इस फ़ोन को अपडेट कर सकते हैं। और देखिए, सैमसंग ने बहुत सारे स्मार्टफोन के ऊपर जो है लेटेस्ट टेस्ट बिल नंबर जो है यहाँ पे फिर में जो है टेस्टिंग भी कर रहा है, जो कि बहुत सारे स्मार्टफोन है, जैसे कि मैं अपने कल की वीडियो में बताया था, अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा। और जो स्मार्टफोन है उनको लिए बहुत ही जल्दी जो है जो S twenty one F E smartphone है उसके लिए भी जो है सैमसंग ने Android 14 का अपडेट रोल आउट कराने वाला है। सैमसंग का एफ फिफ्टी टू एस है उसके लिए भी जो है सैमसंग ने बहुत ही जल्द Android 14 का सॉफ्टवेयर जो है प्रोवाइड कराने वाला है। तो बस आपको थोड़ा सा वेट कीजिए, आने वाले एक दो वीक में बहुत सारे स्मार्टफोन को यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाएंगे Android 14 का। तो होप कि आपको ये वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।